अगर देश के प्रधानमंत्री को लगता है कि अगर कोई आवाज ना उठे इसलिए विपक्ष की आवाज कोई खतम कर दो पूरे देश के अंदर चोतरफा हर तरह से लोकतांत्रिक आवाज के दमन की प्रक्रिया चल रही है इसे में एक सौ बार नहीं हजार अफाई आ आप कर वा लिजें कल से जंतर मंतर पे मोधी हटाओ देश बचाओ का नारा गुझेगा और यह पूरे देश मे जाएगा आपको जितनी F.I.R. करानी है जितने आपके मुकदमे करने है जितनी किरफतारी करना है आप करवा लिजे लेकिन अब देश आपकी ताना साही को बरदास करने को त्यार नहीं है अब सारी हदें पार हो चुकी है अब कोई उम्मिद नहीं बची है कि आप सुधार करें कुछ होती हैं लोगों को लगता है साथ एक्सिडेंटल हो गई चलो भूल चुक में हो गई आगे ठीक हो जाएंगी लेकिन अब सिल्सिलेवार तरीके से जिस तरह से सभी संस्थाओं पर जो तरफा हमला हो रहा है उन्हें खत्म करने की कोशिस हो रही है लोगों के मन में एक दावसत्त पैदा करने की कोशिस हो रही है कि जो बोलेगा वो जेल जाएगा ऐसे में अब देश के सामने एक ही समादान है कि अगर सुतंत्रता स्यनानियों की विरासत को बचाना है देश क प annकि डेश के संविधान को बचाना आए। देश की संस्ताओं को बचाना आए। देश को तर्क्षि के रास्ते पढ़ ले जाना आए। यह ही रास्ता है मोधी हटाओ। देश बचाओ और इसी नारे के साथ कल आम आदमी पार्टी अपने अभियान की सुरुवात करेगी और जो मिसंद 2024 तक जाएगा